आज हम एक अलग तरह के वर्टिगो की पहचान करने की बात करेंगे। मैं बताऊंगा कि आप उसके लिए क्या कर सकते हैं। इसे बिनाइन पैरोक्सिमल पोजीशन वर्टिगो कहते हैं। ये एक ऐसा वर्टिगो है जिसमें आपको लगता है कि आप घूम रहे हैं, आपको चक्कर आते हैं, जबकि आप वास्तव में घूमते नहीं हैं। बिनाइन का मतलब है हानि रहित, पैरोक्सिमल का मतलब है किसी लक्षण में अचानक होने वाली वृद्धि, और पोजीशन का मतलब है ऐसा कुछ जो आपके सिर के हिलने डुलने से जुड़ा हुआ है, और वर्टिगो का मतलब है एक ऐसा एहसास जिसमें आपको लगता है कि आप घूम रहे हैं, जबकि आप एक जगह ही खड़े रहते हैं। इस वीडियो में हम इसे bppv कहेंगे। ये चक्कर आने का सबसे बड़ा कारण है। आमतौर पर इस समस्या का कारण कैल्शियम का एक क्रिस्टल या कण होता है जो टूटकर कान के अंदर की उस नली में फंस जाता है जो शरीर को संतुलित करने का काम करती है, शरीर को नियंत्रण में रखती है। कैल्शियम का ये छोटा सा कण या क्रिस्टल उस नली में तैरता रहता है। ये अंदर के छोटे हेयर के काम में दखल देता है। आपको एहसास होता है कि कुछ सही नहीं है। आपको ऐसा लगता है कि आप चल रहे हैं जबकि आप रुके हुए होते हैं, या आप गोल घूम रहे हैं जबकि आप एक ही जगह पर खड़े होते हैं। मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि ये कैल्शियम का क्रिस्टल वहां कैसे पहुंचा और आप कैसे उससे छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन सबसे पहले जानते हैं कि आप इस स्थिति का पता कैसे लगा सकते हैं। ये भी जानेंगे कि ये समस्या आपके बाईं तरफ है या दाईं तरफ। इस स्थिति का पता लगाने और जानने के लिए कि ये समस्या आपको है या नहीं है, अगर है तो किस तरफ है, उसके लिए हम एक टेस्ट करते हैं जिसका नाम है dix-hallpike टेस्ट। आप इसे बिस्तर या टेबल पर बैठकर कर सकते हैं। आपको एक तकिया की जरूरत होगी। आपको बैठना है और फिर तुरंत पीठ के बल लेट जाना है। आपका चेहरा ऊपर रहेगा। तकिया आपकी पीठ के ऊपरी हिस्से को सहारा देगा और आपका सिर पीछे की तरफ झुका रहेगा, क्योंकि आपको अपने सिर को सीधी रेखा से लगभग 30 डिग्री पीछे खींचना है। इसलिए तकिया आपके कंधों के नीचे रहनी चाहिए। सबसे पहले आपको अपने सिर को दाईं तरफ 45 डिग्री घुमाना है। अगर आपको वास्तव में bppv की समस्या है तो आपको केवल चक्कर ही नहीं आएगा, बल्कि आपको स्टिग्मा का भी एहसास होगा। ये एक ऐसी स्थिति है जहां आपकी आंखें आगे पीछे और ऊपर नीचे चारों तरफ घूम जाती हैं। अगर आपको स्टिग्मा है और चक्कर आते हैं तो हो सकता है कि आपको ये समस्या हो। अच्छा रहेगा कि आपके साथ कोई इंसान खड़ा रहे जो ये बता सके कि आपको ये समस्या हो रही है। लेकिन अगर आसपास कोई नहीं है तो आप शीशे में देखकर अपनी आंखों की गतिविधि नोट कर सकते हैं। आपको ये समझना होगा कि इनमें से कोई भी टेस्ट करने से पहले आपको अपने डॉक्टर से बात करनी होगी। सुनिश्चित करें कि आपको सर्विकल स्पाइन की समस्या ना हो, जहां आप अपनी गर्दन को बहुत ज्यादा नहीं घुमा पाते। ये मेरी आपको सलाह है। जब आप दाईं तरफ गर्दन मोड़ने की प्रक्रिया पूरी कर लेंगे, उसके बाद आपको बाईं तरफ गर्दन को मोड़ने की प्रक्रिया शुरू करनी है। इससे आपको पता चल जाएगा कि कौन सा हिस्सा इस समस्या का कारण है। चलिए मान लेते हैं कि समस्या आपकी दाईं तरफ है, तो उसके बाद हम अगला कार्य करेंगे। ये इसका एक बहुत बढ़िया उपचार है। इसमें हम सिर को कुछ इस तरह से हिलाएंगे जिससे कैल्शियम का क्रिस्टल नली से बाहर निकल जाए। इस कार्य पद्धति का यही उद्देश्य है।
इस पद्धति को epley maneuver कहते हैं। आप इस पद्धति को उस दिशा में करेंगे जहां आपको समस्या हो रही है। हम ऐसा मान रहे हैं कि ये समस्या आपको अपनी दाईं तरफ है। सबसे पहले आपको अपने सिर को उस तरफ मोड़ना है जिस तरफ आपको ये समस्या है। यहाँ हम सिर को दाईं तरफ 45 डिग्री मोड़ेंगे और 30 डिग्री खींचेंगे। आपको एक मिनट तक इसी अवस्था में बने रहना है। हो सकता है कि ऐसा करते समय आपको इसके लक्षणों का भी सामना करना पड़े। इसी अवस्था में एक मिनट रहने के बाद अब आपको अपने सिर को उल्टी दिशा में 45 डिग्री घुमाना है। आपको उसी अवस्था में एक मिनट तक रहना है। ऐसा करके आप कैल्शियम के क्रिस्टल को कान की नली से धीरे धीरे करके बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। आप उसे दूसरे सिरे पर धकेल देते हैं। अब आपको कंधे के बल घूमना है। ध्यान दें कि आपकी ठुड्डी कंधे को हमेशा छूती रहे। अब आप 45 डिग्री नीचे देख रहे होंगे। आपको 30 सेकंड तक इसी अवस्था में बने रहना है। हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि कैल्शियम का क्रिस्टल नली में घूमने लग जाए। आखिरी काम आपको ये करना है कि आपको उसी अवस्था में उठकर बैठ जाना है। आपकी ठुड्डी आपके कंधे की तरफ झुकी रहनी चाहिए। फिर आपको अपने सिर को सामान्य अवस्था में धीरे धीरे लेकर आना है। इतना करने के बाद आशा है कि कैल्शियम का क्रिस्टल नली से बाहर निकल गया होगा और आपको बेहतर महसूस होने लगेगा। ये उपचार आपको एक दिन में केवल एक बार ही करना चाहिए और इसे तब तक करें जब तक लक्षण दूर नहीं हो जाते। अब बात करते हैं कि कैल्शियम के क्रिस्टल के निर्माण के पीछे की असली वजह क्या है। साल 2020 में कुछ प्रणालीगत समीक्षाएं और विश्लेषण किए गए थे। शोधकर्ताओं को bppv और विटामिन D की कमी के बीच दिलचस्प संबंध दिखाई दिया। इस समीक्षा में पता चला कि समूचे ग्रुप की तुलना में इस परेशानी से पीड़ित लोगों में विटामिन D की दुगनी कमी थी। देखिए, विटामिन डी कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है। ये कैल्शियम उखड़कर कान की अंदरूनी और छोटी लिम्फेटिक ट्यूब में पहुंच जाता है। जाहिर सी बात है कि शरीर कैल्शियम को सोख नहीं पाता, इसलिए उस जगह पर कैल्शियम का जमावड़ा हो सकता है और विटामिन डी की कमी इसका कारण हो सकती है। विटामिन डी कैल्शियम को ट्रांसपोर्ट करने में भी मदद करता है। एक दूसरी स्टडी में मैंने पाया कि इससे bppv के होने का खतरा साढ़े पाँच गुना बढ़ जाता है। एक स्टडी में मुझे पता चला कि ज्यादा विटामिन डी लेने से bppv का खतरा कम हो जाता है। एक स्टडी में मुझे पता चला कि अगर किसी इंसान में विटामिन डी की कमी है तो उसमें bppv होने का खतरा तेईस गुना बढ़ जाता है। तेईस गुना एक बड़ा आंकड़ा है।
इसलिए इस स्थिति के पैदा होने के पीछे का कारण विटामिन डी है। कुछ ऐसी स्टडी भी की गई थी जिनमें ये नहीं पाया गया कि खून में विटामिन डी की कमी इस समस्या का कारण था। मुझे लगता है कि उसका कारण एक प्रकार की जेनेटिक समस्या है। कई लोगों में विटामिन डी के रिसेप्टर की समस्या होती है। एक ऐसी स्थिति भी हो सकती है जहां किसी इंसान के खून में विटामिन डी का स्तर सामान्य हो, लेकिन किसी जेनेटिक म्यूटेशन के कारण रिसेप्टर के खराब होने से टिश्यू में विटामिन डी का स्तर सामान्य नहीं होता। किसी इंसान के खून में विटामिन डी का स्तर सामान्य होने का मतलब ये नहीं है कि उसके शरीर में सब कुछ सही हो। ये सब इंसुलिन रेजिस्टेंस से भी जुड़ा हुआ है। इंसुलिन रेजिस्टेंस की स्थिति में किसी इंसान के खून में बहुत ज्यादा इंसुलिन मौजूद हो सकता है, लेकिन सेल्स के अंदर इंसुलिन बहुत कम होता है। यहां तक कि डायबिटीज के कई लक्षणों में इंसुलिन की कमी देखी जाती है, फिर भले ही उस इंसान के खून में बहुत ज्यादा इंसुलिन मौजूद हो। कॉर्टिसोल के मामले में भी यही होता है। इसे स्ट्रेस हार्मोन कहते हैं। किसी इंसान के खून में बहुत ज्यादा कॉर्टिसोल हो सकता है, फिर भी उसको कॉर्टिसोल की कमी के लक्षणों का सामना करना पड़ सकता है। कॉर्टिसोल शरीर की सूजन से छुटकारा दिला सकता है, तो जब खून में इसकी बहुत ज्यादा मात्रा मौजूद है, फिर क्यों शरीर में बड़े पैमाने पर सूजन पैदा होने लगती है? अब आप समझ गए हैं कि समस्या रिसेप्टर में है। विटामिन डी के साथ भी यही होता है। आप खून में इसके स्तर की जांच करके बता नहीं सकते कि अंदर क्या चल रहा है। अब मैं आपको इसके उपचार की सलाह दूंगा। मैं आपको विटामिन डी लेने की सलाह दे रहा हूं। मैं आपको इसके साथ विटामिन के टू लेने की भी सलाह दूंगा, क्योंकि विटामिन के टू कैल्शियम को मुलायम टिश्यू से बाहर निकालने में मदद करता है। मैं आपको सलाह दूंगा कि विटामिन डी थ्री और के टू की खुराक रोजाना लेने के बजाय आप पाँच दिन की खुराक एक ही बार में लें, क्योंकि विटामिन के टू और विटामिन डी फैट में घुल जाते हैं और ऐसा करने से ये शरीर द्वारा सोख लिए जाएंगे और शरीर की जरूरत के अनुसार धीरे धीरे रिलीज होने लगेंगे। कुछ आंकड़े बताते हैं कि अगर आप विटामिन डी रोजाना नहीं लेंगे या इसे कभी कभार लेंगे तो आपको थोड़े बेहतर परिणाम मिलेंगे। इसका क्या मतलब है? आपको पचास हजार आयु विटामिन डी थ्री लेना है। अगर आपको दस हजार आयु वाला विटामिन डी का कैप्सूल मिलता है तो आप ऐसे पांच कैप्सूल ले सकते हैं। आशा है कि आपको सही अनुपात में विटामिन के टू भी मिल जाएगा। सही अनुपात का मतलब ये हुआ कि दस हजार आयु विटामिन डी थ्री के साथ आपको एक सौ माइक्रोग्राम विटामिन के टू लेना चाहिए। इस स्थिति में आपको पचास हजार आयु विटामिन डी थ्री के साथ पाँच सौ माइक्रोग्राम विटामिन के टू लेना चाहिए। आपको ये खुराक हफ्ते में एक बार लेनी है। अब क्योंकि विटामिन डी इतना महत्वपूर्ण है, इसलिए मैंने एक दूसरा वीडियो भी बनाया है जिसमें मैं आपको उन सभी कारणों की जानकारी दूंगा और बताऊंगा कि क्यों आप में इसकी कमी हो सकती है और उसे दूर करने के लिए आप क्या कर सकते हैं। आप वीडियो यहां देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।